Question 1, find the amount and the compound interest on 8000 rupees at 5% per annum for 2 years. तो हमें फाइंड करना है अमाउंट, compound interest भी फाइंड करना है 8000 रुपीज़ पर। तो 8000 रुपीज़ क्या है? प्रिंसिपल, 5% per annum के हिसाब से रेट है, ये रेट ऑफ इंटरेस्ट है, और 2 इयर्स इज टाइम। तो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे विदाउट फार्मूला, क्योंकि आपका Exercise 2.1 एक्चुअली बेस्ट है विदाउट फार्मूला, मतलब कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग से हम सॉल्व करेंगे। तो समझिएगा, सबसे पहले यहाँ पर जो प्रिंसिपल दिया हुआ है उसको लिख लेंगे, ठीक है। जैसे जैसे सॉल्व करेंगे वैसे वैसे हम कॉन्सेप्ट भी डिस्कस करेंगे और आपको समझ में आ जाएगा पूरी तरह से। सबसे पहले लिखेंगे principal for the first year. तो प्रिंसिपल कितना है? 8000 रुपीज़। 8000 रुपीज़ आपका प्रिंसिपल है। हमें रेट और टाइम को लिखना नहीं है क्योंकि हमें 1 ईयर के लिए निकालना है। तो हम पहले निकालेंगे यहाँ पर interest for the first year. एक बात यहाँ समझिएगा, interest for the first year हम निकाल रहे हैं, मतलब एक साल के लिए, पहली साल, क्योंकि 2 इयर्स के लिए हमें निकालना है। तो first year के लिए जो इंटरेस्ट होगा उसे कैसे Calculate करेंगे? तो जो हमारा सिंपल इंटरेस्ट का जो फार्मूला होता है वही अप्लाई करेंगे। मतलब कि फार्मूला लगाएंगे P into R into T upon hundred. आखिर हम सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला ही क्यों लगा रहे हैं? क्योंकि 1 ईयर के लिए, चाहे कोई भी ईयर हो, 1 ईयर के लिए आपका जो सिंपल इंटरेस्ट होता है, सिंपल इंटरेस्ट होता है वो एग्जैक्टली इक्वल होता है compound interest के। तो 1 ईयर के लिए हमें कोई भी ये फार्मूला मतलब कि सेम रहेगा दोनों के लिए, तो इसीलिए हम पी आर टी अपन 100 लगा सकते हैं 1 ईयर के लिए। बस ध्यान रखना ये है कि compound interest निकालना है तो first year के लिए तो ऐसे कर लेंगे, लेकिन second year के लिए आपको प्रिंसिपल चेंज करना पड़ेगा। तो वही हम यहाँ पर जब जैसे सॉल्व करेंगे वैसे वैसे आपको दिखाते रहेंगे। तो सबसे पहले हम प्रिंसिपल, पहले तो इंटरेस्ट निकाल लेते हैं first year का। तो क्या होगा यहाँ पर, पी आपका होगा 8000 रख लेते हैं, इंटू रेट है आपका 5, इंटू टाइम जो है 1 ले रहे हैं क्योंकि 1 ईयर के लिए निकाल रहे हैं first year के लिए, अपान 100। अब देखिए दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएंगे, फाइव एट जा फोर्टी, मतलब 400 आ जाएगा। 400 rupees, this is the interest for the first year. इसके बाद हम लिखेंगे अमाउंट आफ्टर 1 ईयर, मतलब कि 1 ईयर में, 1 ईयर के बाद कितना अमाउंट हो जाएगा। ये जो 8000 रुपीज़ था वह बढ़ करके कितना हो जाएगा। Amount after 1 year will be 8000 में 400 ऐड कर देंगे, क्योंकि प्रिंसिपल में ही जब हम ऐड करते हैं इंटरेस्ट तो वही होता है अमाउंट। तो प्रिंसिपल है आपका 8000 ऐड कर देंगे 400 इंटरेस्ट, मिल जाएगा आपको 8400 रुपीज़ अमाउंट हो जाएगा at the end of first year. ठीक है, अब निकालेंगे principal for the second year, क्योंकि हमें 2 इयर्स का निकालना है, तो हमें निकालना है principal for the second year. तो principal for the second year क्या होगा कि जो first year में जो अमाउंट आया था एट द एंड वही होता है प्रिंसिपल, उसी को हम ले लेते हैं प्रिंसिपल की तरह। तो ये जो अमाउंट हुआ वही हो गया principal for the second year, means 8400 rupees. This is the amount for the first year and that will be equal to principal for the second year. मतलब दूसरे साल के लिए जो प्रिंसिपल यूज करोगे वो जो अमाउंट बन चुका रहेगा first year के एंड में, वो उसी को यूज करोगे। किस केस में? जब compound interest निकाल रहे हो तब। यदि सिंपल इंटरेस्ट निकालना रहता ना तो हम यहाँ पर जो principal for the second year use करते वो केवल 8000 करते। यही डिफरेंस समझ करके हमें सॉल्व करना है, तभी गलती नहीं होगी। तो हो गया principal for the second year is 8400। Now interest निकाल सकते हैं। तो interest for the second year will be P R T upon 100। एकदम सेम फॉर्मूला लगाएंगे क्योंकि एक साल के लिए निकालना है तो आपको सिंपल इंटरेस्ट से जो निकलेगा इंटरेस्ट वही होता है compound interest का भी वैल्यू 1 ईयर के लिए। ठीक है, सेम होता है 1 ईयर के लिए। यदि आपको पता करना है कि क्यों होता है सेम, तो मैंने एक वीडियो बनाया है कॉन्सेप्ट ऑफ compound interest, उसको आप देख लीजिएगा। ओके, जो कि इसी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा आपको। चलिए सॉल्व करते हैं इसको। तो ये हो जाएगा 8400 मल्टीप्लाई बाई रेट है आपका 5% इंटू 1 टाइम है अपान 100, तो दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे, यहाँ पर 5 से मल्टीप्लाई कर लेंगे, मिल जाएगा 420। ठीक है, ये जो 420 रुपीज़ आया ये इंटरेस्ट आया फॉर the second year. हमें निकालना क्या है अब, अमाउंट निकालना है फॉर 2 इयर्स। तो अब यहाँ पर अब जो निकालेंगे अमाउंट वही आएगा आंसर हमारा, मतलब कि यहाँ लिखेंगे अमाउंट आफ्टर 2 इयर्स। देखिए अमाउंट आफ्टर 2 इयर्स जो आएगा वो जो हमारा प्रिंसिपल था second year के लिए इतना, इसी में ऐड करेंगे इतना, मतलब principal for the second year is, uh, uh, first for second year is 8400, इसमें ऐड करेंगे interest for the second year, तो हमारा अमाउंट निकल जाएगा आफ्टर 2 इयर्स। तो ये जो अमाउंट आया 2 इयर्स के लिए, ये हमारा अमाउंट है एक्चुअल, जो वैल्यू हमें निकालनी थी। तो 4 ये 2 हो जाएगा, ये हो जाएगा 8 एंड ये हो जाएगा 8, 8820। This is the amount जो हमें फाइंड करना था। यहाँ पर, यहाँ जो अमाउंट हमें फाइंड करना था वही हमने अमाउंट यहाँ फाइंड कर लिया। तो this is your first answer. हमें निकालना है compound interest भी। यहाँ क्या लिखा है, Find the compound interest also for 2 years. देखिए compound interest निकालने के लिए सिंपल यहाँ पर जो first year का इंटरेस्ट आया था 400 और यहाँ पर second year का जो इंटरेस्ट आया था 420, इन दोनों को ऐड कर देंगे तब भी निकल जाएगा। तो हम क्यों ना ऐड करते हैं, है कि नहीं। या फिर आप ये भी कर सकते हैं कि अमाउंट जो आया है 2 years का, इसको इसमें से माइनस कर दें principal for the first year, तभी आ जाएगा। अब यहाँ लिखेंगे compound interest, ठीक है। अब compound interest निकाला जा रहा है तो जो हमारा यहाँ पर अमाउंट है 8,820, ये at the end of second year, इसमें से माइनस करेंगे principal of first year. Principal first year क्या क्या था, 8,000, मतलब जो एक्चुअल प्रिंसिपल था स्टार्टिंग में वही माइनस कर देंगे तो मिल जाएगा आपको 820। और 820 को फाइंड करने के लिए ये भी कर सकते हैं, ये जो interest for the second year है और interest for the first year add करेंगे तब भी आ जाएगा। तो आप किसी भी तरीके से करिए, आपका आंसर आना चाहिए सही सही। तो ये हो गया आपका answer. Question 2, a man invests 46,875 at 4% per annum compound interest for 3 years. Calculate the interest for the first year, the amount standing to his credit at the end of the second year and the interest for the third year. देखिए मतलब एक आदमी इन्वेस्ट करता है 46,875 रुपीज़ किसी कंपनी में और वो कंपनी 4% per annum के हिसाब से उसको compound interest देती है 3 years के लिए। तो Calculate करना है कि इंटरेस्ट क्या मिलेगा उसको first year में, उसके बाद उसके अकाउंट में कितना अमाउंट होगा, है ना, to his credit. To his credit मतलब कि उसके अकाउंट में कितना पैसा आएगा at the end of the second year. Second year में कितना उसका अमाउंट हो जाएगा at the end of, okay. और कह रहा है कि third year में जो इंटरेस्ट मिलेगा, मतलब एक साल में जो third year में एक्चुअल में तीसरी साल में जो इंटरेस्ट मिलेगा उसको कितना मिलेगा। तो जो हम इसको विदाउट फॉर्मूला करते हैं वैसे ही करेंगे तो हमारा आंसर आसानी से आ जाएगा। चलिए सबसे पहले हम लिखेंगे principal for the first year. तो पहले साल का जो प्रिंसिपल होगा वो तो इतना ही होगा 46,875। अब इसी पर इंटरेस्ट निकालना है हमें 1 ईयर के लिए, तो अब इंटरेस्ट निकाल ही लेते हैं। Interest for 1 year is equal to, देखिए पी आर इंटू टी, हम सिंपल इंटरेस्ट का जो फॉर्मूला होता है उससे ही निकालेंगे, क्योंकि simple interest for 1 year is same for compound interest also, okay. इसीलिए कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगी। बस हमको ध्यान रखना है पी पर, क्योंकि first year निकाल रहे हैं तो पी कितना होगा, second year के लिए निकालेंगे तो पी कितना होगा, बस इस पर ध्यान देना है और कुछ नहीं। इंटरेस्ट का जो फॉर्मूला है वो पी आर टी अपन 100 ही लगाएंगे।
तो ध्यान दीजिएगा, पी हमारा है 46,875 into rate of interest 4 दिया है इंटू वन अपान हंड्रेड। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई पहले कर लेते हैं, तो 1875 अपान हंड्रेड, यहाँ जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा और मिल जाएगा हमको रुपीज़ 1875। तो this will be your first answer 1875। तो हमारा यहाँ निकालना था the interest for the first year, तो वही हमारा निकल गया interest for the first year is this. अब यहाँ पर निकालेंगे amount at the end of first year. तो 1 ईयर के बाद कितना अमाउंट उसका एक, उसके अकाउंट में हो जाएगा वो निकालेंगे। तो प्रिंसिपल जो आएगा फर्स्ट का, फर्स्ट का जो प्रिंसिपल होगा मतलब इतना, इसमें ऐड कर देंगे ये जो इंटरेस्ट आया था, तो हमारा निकल जाएगा अमाउंट 1 ईयर के एंड में कितना उसके अकाउंट में हो जाएगा। मतलब कि 46,875 में ऐड कर देंगे 1,875 रुपीज़, तो ये हो जाएगा 48,750 रुपीज़। अब ये जो अमाउंट है 1 ईयर के एंड में जो आया है, यही प्रिंसिपल की तरह एक्ट करेगा फॉर द second year. तो principal for the second year होगा इतना ही 48,750 रुपीज़। प्रिंसिपल हमने निकाल लिया, तो अब इंटरेस्ट निकाल सकते हैं second year का। तो इंटरेस्ट निकालने का मतलब कि पी आर टी अपन 100 करेंगे। देखिए यहाँ पर पी चेंज हो गया है, पी आपका हो गया है 48,750। फर्स्ट टाइम कितना था, 46,875 था। तो बस पी चेंज होगा एवरी ईयर, ओके। तो पी यहाँ पे आ गया 48,750 multiplied by 4, rate of interest है और 1 ईयर का टाइम है, और ये हो गया 100। जीरो से तो कैंसिल हो गया ये। अब हम 4 से मल्टीप्लाई करेंगे और फिर एक जीरो आएगा उसे कैंसिल कर लेंगे, आपका आ जाएगा वो 19,500 और जीरो से कैंसिल हो जाएगा, मिल जाएगा हमें फाइनली 1950 रुपीज़। ये आपका second year का इंटरेस्ट है। ये हमें निकालना नहीं है, फिर भी हमें निकालना पड़ेगा क्योंकि हम जैसे जैसे प्रोसेस कर रहे हैं, जो हमारा तरीका है निकालने का, first year का हमने निकाला, फिर second year का निकाल रहे हैं, फिर थर्ड ईयर का निकालेंगे, उसी में हमारे सारे आंसर आ जाएंगे, ओके। तो ये प्रोसेस पे ध्यान दीजिए और जो पैटर्न है। तो interest for the second year आपका निकल गया 1950 रुपीज़। अब निकालेंगे amount after one year, after 2 years. तो यही पूछा है आपका कि अमाउंट क्या होगा 2 इयर्स के बाद, है ना। जो ये क्वेश्चन पूछा है सेकेंड पार्ट, देखिए क्या पूछा है, पूछा कि the amount standing to his credit at the end of the second year, तो second year में उसका अमाउंट कितना हो जाएगा ये पूछा है। तो वही हम यहाँ पर फाइंड करने वाले हैं। Principal for the first year, for the second year, देखिए principal for the second year कितना है, principal for the second year is 48,750। इसमें ऐड कर देंगे second year का जो इंटरेस्ट आया था, मतलब कि 48,750 में ऐड करेंगे 1950। अब ये जो आएगा वही होगा अमाउंट आफ्टर 2 इयर्स। ये 50,700, 50,700 is the amount after 2 years. तो this is your second answer.
अब हम निकालेंगे, देखो जो अमाउंट आया है आफ्टर 2 इयर्स, इसी को, इसी को हम लेंगे as principal for the third year. तो principal for the third year will be amount after 2 years, the same one 50,700 principal. अब निकालेंगे interest for the third year. तो इंटरेस्ट जो निकालेंगे थर्ड ईयर के लिए पी आर टी अपान 100 करेंगे, सेम फार्मूला। प्रिंसिपल आपका होगा 50,700, 50,700 मल्टीप्लाइड बाई 4, रेट ऑफ इंटरेस्ट है 1 ईयर टाइम अपान 100। ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, 4 से मल्टीप्लाई कर लेंगे, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट एंड, uh, सॉरी हो गया ये, और ये हो गया फोर फाइव जा ट्वेंटी, मतलब हो गया ट्वेंटी था-, टू थाउजेंड ट्वेंटी एट। तो this is, this is the interest for the third year, और ये आपका आंसर है, ये थर्ड का आंसर है। Question 3, calculate the compound interest for the second year on 8,000 rupees invested for 3 years at 10% per annum. तो ध्यान समझिएगा क्या कर रहा है, कह रहा है ना compound interest निकालिए फॉर द second year, मतलब कि दूसरे साल के लिए निकालना है, मतलब फर्स्ट ईयर, फर्स्ट ईयर के लिए नहीं निकालना, केवल second year में जो compound interest होगा second year का, दूसरे साल का, वो कितना होगा। 8,000 रुपीज़ दिया प्रिंसिपल जो इन्वेस्ट किया गया था 3 इयर्स के लिए 10% के इंटरेस्ट से पर एनम, पी ए मतलब कि पर एनम, मतलब कि पर ईयर, इसका मतलब हो गया पर एनम मतलब ओके। यहाँ एक और फाइंड करना है कि find the sum due at the end of third year. ये कह रहा है कि मतलब कि कितना सम हो जाएगा, कितना सम बचेगा थर्ड ईयर के एंड में, मतलब वही चीज बोल रहा है कि अमाउंट कितना होगा थर्ड ईयर के एंड में। ठीक है, समझ गए क्वेश्चन। अब इसको हम करेंगे तो सबसे पहले हम लिखेंगे principal for the first year. तो फर्स्ट ईयर के जो प्रिंसिपल होगा वो 8,000 रुपीज़ है, क्योंकि यही इन्वेस्ट किया गया है। अब ये जो प्रिंसिपल है, इसी प्रिंसिपल का यूज करके हम निकालेंगे interest for the first year. देखिए यहाँ पर जो मैं लिखा हूँ interest for the first year, मतलब कि पहले साल का जो इंटरेस्ट होगा वो कितना होगा। तो हम जो फॉर्मूला लगाते हैं सिंपल इंटरेस्ट का, P into R into T, उससे जो इंटरेस्ट निकलता है वही इंटरेस्ट होता है फर्स्ट ईयर के लिए। मतलब एक साल के लिए कुछ भी निकालेंगे इंटरेस्ट ना, तो ये जो सिंपल इंटरेस्ट, इंटरेस्ट का जो फॉर्मूला होता है वही होता है same for compound interest also for 1 year. बस आपको प्रिंसिपल चेंज करना होता है। ठीक है, चलिए सॉल्व करते हैं। तो पी आपका हो जाएगा 8000 मल्टीप्लाइड बाई रेट आपका है 10%, है ना, 10% पर एनम के हिसाब से, इंटू टाइम है 1 ईयर, फर्स्ट ईयर का निकाल रहे हैं, अपान 100, जीरो कैंसिल हो जाएगा ये दो जीरो से, तो मिल जाएगा 800, मतलब कि rupees 800 is the interest for the first year. अब निकालेंगे हम इसके बाद क्या, अमाउंट आफ्टर 1 ईयर। तो amount after 1 year will be 8000 plus 800, तो ये आपका आ जाएगा 8800।
जो अमाउंट होता है वन ईयर के एंड में, ये जो अमाउंट होता है उसी को हम लोग लेते हैं principal for the second year, जब compound interest निकालना होता है तब, ठीक है। यदि सिंपल इंटरेस्ट निकालना होता ना फॉर the second year तो हम 8000 ही प्रिंसिपल लेते, जो first year में प्रिंसिपल लिए थे वही second year के लिए भी लेते, बट हमें निकालना है compound interest, तो जो, जो first year का जो अमाउंट आया है एंड में उसी को प्रिंसिपल एज ए प्रिंसिपल मान लेते हैं फॉर the second year. तो principal for the second year will be 8800 rupees, same as this. अब यहाँ पर हम निकाल सकते हैं interest for the second year. तो ये जो इंटरेस्ट निकाल रहे हैं ये एक्चुअली compound interest ही है, ठीक है। ये जो इंटरेस्ट लिखा हुआ है केवल इसको समझिए मत, ये मत समझिएगा कि ये केवल इंटरेस्ट है, ये compound interest है एक्चुअली, क्योंकि हम यहाँ पर देखिए जो प्रिंसिपल यूज कर रहे हैं second year के लिए वो यहाँ पर इंटरेस्ट को ऐड करके कर रहे हैं, जो इनिशियल प्रिंसिपल था उसको नहीं कर रहे हैं, इसीलिए ये इंटरेस्ट निकाल रहे हैं, मतलब compound interest ही निकाल रहे हैं। तो P into R into T upon hundred, यही फॉर्मूला लगाएंगे। P आपका है देखिए 8800 और रेट आपका है 10% इंटू टाइम है 1 होल अपान 100। देखिए जीरो जीरो कैंसिल हो गया ये, और 10 से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा 880। तो ये जो आया this is your answer, this is your compound interest for the second year. Interest in मतलब compound interest for the second year will be 880 rupees, ठीक है। This is your answer. अब हमें निकालना है क्या, फाइंड the, देखिए यहाँ पे लिखा है, uh, find the sum due at the end of third year. तो अब तीसरी साल के अंत में जितना भी सम होगा, जितना भी अमाउंट होगा तीसरे साल के अंत में, वो बताना है। मतलब कि पूरा कंप्लीट ये सॉल्व करने के लिए बोल रहा है, कहने का मतलब यही है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो अब निकालेंगे principal for the third year. तो जो हमारा पहले तो निकालेंगे amount for the second year, तो second year के एंड में कितना अमाउंट हो गया, तो amount after 2 years will be, जो प्रिंसिपल होगा second year के लिए 8800, इसी में ऐड कर देंगे इंटरेस्ट, इतना प्लस 880, ये आपका इंटरेस्ट है second year का, ऐड कर देंगे तो मिलेगा हमें 9680 rupees. This will be your principal for the third year. तो principal for the third year will be this one 9680 rupees. अब third year का जो प्रिंसिपल फाइंड कर लिए तो अब निकाल सकते हैं interest for the third year. जब इंटरेस्ट निकालेंगे मतलब compound interest निकाल रहे हैं एक्चुअली third year का, तो पी आर टी अपान 100 करेंगे। ये मैं पी आर टी अपान 100 लगा रहा हूँ तो इसका मतलब ये मत समझिएगा कि ये सिंपल इंटरेस्ट निकाला जा रहा है, ऐसा नहीं है, क्योंकि प्रिंसिपल तो चेंज हो रहा है ना, प्रिंसिपल ही चेंज जब होता है तभी compound interest निकलता है। तो प्रिंसिपल हर ईयर में, every year we are changing principal.
So this is not simple interest, this is compound interest for the third year. तो ये कितना हो जाएगा, प्रिंसिपल होगा देखिए 9680 रुपीज़, मल्टीप्लाई कर देंगे 10 से into 1 year whole upon 100। ये 1 क्यों लिख रहा हूँ मैं, क्योंकि थर्ड ईयर है, तीसरी साल, मतलब तीसरा साल एक ही ईयर होगा ना। अब देखिए जीरो जीरो कैंसिल हो जाएंगे, ये जीरो ये जीरो, अब यहाँ बचा जो वो आपका हो गया interest for the third year. तो this is your interest rupees 968 for third year. अब निकालेंगे amount at the end of third year. Amount after 3 years will be, जो यहाँ पर प्रिंसिपल था हमारा सेकेंड ईयर का, एक्चुअली ये इसी में ऐड कर देंगे हम, जब ये अमाउंट, ये जो इंटरेस्ट का अमाउंट ऐड कर देंगे तो हमारा निकल जाएगा प्रिंसिपल ऑफ अमाउंट निकल जाएगा आफ्टर 3 इयर्स। 9680 में ऐड करेंगे 968, means 10,648, this much will be the amount. तो यही आपका आंसर होगा। मतलब जो क्वेश्चन पूछा था थर्ड वाला, जो लास्ट में कि also find the sum due at the end of third year, तो this will be the answer for that. तो लिख देंगे यहाँ पर कि so is equal to rupees 10,648। Question 4, Ramesh invests 12,800 rupees for 3 years at the rate of 10% per annum compound interest. Find the sum due to Ramesh at the end of the first year. मतलब ये कह रहा है कि रमेश ने जब इन्वेस्ट किया 12,800, ठीक है, इन्वेस्ट करने का मतलब कि किसी कंपनी में पैसे लगाना या फिर बैंक में जमा करना, उसको भी बोलेंगे इन्वेस्ट, है ना। फॉर 3 इयर्स, 3 साल के लिए किया at the rate of 10%, तो 10% मिल रहा है रमेश को पर एनम का, ठीक है, इंटरेस्ट, compound interest मिल रहा है। तो फाइंड the sum, हमें सम फाइंड करना है। सम मतलब कि कितना पैसा उसको टोटल मिलेगा। ड्यू, ड्यू मतलब होता है कि प्राप्त कितना हुआ, टू रमेश, रमेश को कितना प्राप्त हुआ at the end of the first year, माने फर्स्ट ईयर के एंड में कितना सम प्राप्त हुआ। फिर फाइंड करना है कि the interest he earns for the second year, तो कितना इंटरेस्ट वो सेकेंड ईयर के लिए अर्न किया, केवल सेकेंड ईयर के लिए, है ना, दूसरे साल के लिए। अब कह रहा है next the total amount due to him, तो कितना total amount due to him मतलब कि उन्हें कितना मिला at the end of 3 years. तो जब थ्री, तीन साल जब बीत गए तब टोटल अमाउंट कितना मिला, ड्यू मतलब मिला, कितना प्राप्त हुआ, ठीक है, तो कितना प्राप्त हुआ उनको 3 इयर्स के एंड में। तो चलिए सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम प्रिंसिपल लिख लेंगे फॉर the first year. तो principal for the first year will be this amount 12,800।
यदि प्रिंसिपल हमने फाइंड कर लिया first year का, तो अब निकाल सकते हैं इंटरेस्ट, और जो इंटरेस्ट निकलेगा वो compound interest ही होता है। एक्चुअली सिंपल इंटरेस्ट और compound interest for the first year same होता है। तो इंटरेस्ट निकालने के लिए पी आर टी अपन हंड्रेड लगाएंगे, क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट और compound interest दोनों सेम होते हैं वन ईयर के लिए। तो पी हो जाएगा यहाँ पर twelve thousand eight hundred multiplied by R, आपका टेन परसेंट का इंटरेस्ट लग रहा है per annum, into one year का निकाल रहे हैं ना, first year के निकाल रहे हैं, whole upon hundred, zero zero cancel हो गया यहाँ से, और ये टेन से अप्लाई हो जाएगा तो मिल जाएगा हमें twelve thousand sorry one thousand two hundred eighty. So this will be the interest for the first year. लेकिन हमें निकालना क्या है, सम निकालना है जो उन्हें मिला रमेश को at the end of first year. तो first year के अमाउंट में जो सम मिला, सम मतलब क्या, अमाउंट। तो अब हमें निकालना है वही अमाउंट। तो अमाउंट और sum after one year will be equal to जो प्रिंसिपल था first year के लिए ट्वेल्व थाउजेंड एट हंड्रेड, इसी में ऐड कर देंगे ट्वेल्व एट्टी, तो ये निकल जाएगा आपका अमाउंट और सम आफ्टर वन ईयर, और यही आपका आंसर होगा फर्स्ट, फर्स्ट का आंसर। तो ये आपका आ गया फोर्टीन थाउजेंड एटी। तो this will be your answer for the first. जो अमाउंट हमारा आता है वन ईयर के लिए, वही प्रिंसिपल की तरह यूज करते हैं हम फॉर द second year. यदि आपको ये डाउट हो रहा होगा कि second year के लिए जो प्रिंसिपल यूज कर रहे हैं वो इतना क्यों कर रहे हैं, मतलब जो अमाउंट है first year के एंड में उसी को प्रिंसिपल की तरह क्यों यूज कर रहे हैं, तो आप मेरा एक वीडियो देख लीजिएगा, वो कॉन्सेप्ट ऑफ compound interest जो मैंने बनाया है इसी सीरीज़ में, मतलब इसी चैप्टर का है, जो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, या फिर यहाँ पर यदि आई बटन पे लिंक दिख रहा होगा तो वहाँ पर जाकर देख सकते हैं आप। तो principal for the second year will be fourteen thousand eighty. Principal हमने फाइंड कर लिया second year का, तो अब निकाल सकते हैं इंटरेस्ट। तो यहाँ जो इंटरेस्ट निकाल रहे हैं ये compound interest ही निकाला जा रहा है एक्चुअली, ओके, second year के लिए, क्योंकि हमने जो प्रिंसिपल में ये ऐड कर लिया था इंटरेस्ट first year का, तो जो नया प्रिंसिपल बना है ना, principal for the second year हमने लिया था फोर्टीन थाउजेंड एट्टी, ये न्यू प्रिंसिपल है, क्योंकि फर्स्ट प्रिंसिपल first year के लिए तो ट्वेल्व थाउजेंड एट हंड्रेड था, तो ये इंक्रीज हुआ है। इसीलिए हम यहाँ बताना चाहते हैं कि प्रिंसिपल ही चेंज होता है एवरी ईयर। यदि प्रिंसिपल चेंज करके आप कैलकुलेट करते हो इंटरेस्ट, तो हमेशा compound interest निकलता है, याद रखिएगा। तो यहाँ से जो इंटरेस्ट निकलेगा P into R into T upon hundred, value put करिए फोर्टीन थाउजेंड एट्टी में मल्टीप्लाई करना है टेन से इंटू वन अपान हंड्रेड, तो जीरो कैंसिल हो जाएंगे, यहाँ पर आपको मिलेगा 1408। This will be your interest for the second year. हमारा जो क्वेश्चन था the interest he earns for the second year, तो इस सेकेंड का आंसर यही है, क्योंकि second year के लिए जो इंटरेस्ट है वो हमने फाइंड कर लिया 1408, and this will be your answer. अब हमने इंटरेस्ट फाइंड कर लिया second year का, तो अब यहाँ फाइंड कर सकते हैं अमाउंट आफ्टर 2 इयर्स। तो 2 इयर्स के बाद जो अमाउंट हो जाएगा वो हो जाएगा, देखिए प्रिंसिपल क्या था सेकेंड, अ, second year के लिए इतना था, तो प्रिंसिपल में 1480 में ऐड कर देंगे जो इंटरेस्ट आया था second year का, तो वही हो जाएगा अमाउंट आफ्टर 2 इयर्स। तो 1408 में ऐड करेंगे तो मिल गया हमें 15,488। जो अमाउंट हमें मिलता है second year में होता है वही हो जाता है principal for the third year. तो principal for the third year will be this 15,488। हमें एक्चुअली थर्ड वाले क्वेश्चन में देखिए क्या करना है, तो total amount due to him at the end of 3 years, तो 3 इयर्स के बाद कितना अमाउंट टोटल उनको मिल गया ये फाइंड करना है। तो प्रिंसिपल में फाइंड कर लिया third year का, अब फाइंड करेंगे इंटरेस्ट। तो third year का जो इंटरेस्ट होगा वो पी आर टी अपन 100 करेंगे, मतलब 15,488, ये आपका हो गया पी इंटू are मतलब कि 10%, अब 1 ईयर, third year जी 1 ईयर है, अपन 100। अब यहाँ सॉल्व करेंगे तो इतना हो गया interest for the third year. अब इसी इंटरेस्ट को, यही जो इंटरेस्ट आया है इसी को यदि ऐड कर देंगे हम principal for the third year में, तो हमें निकल जाएगा amount, amount after 3 years. Amount after 3 years हो जाएगा आपका, देखिए प्रिंसिपल आपका है 15,488, इसमें ऐड करना है 1548.8, मतलब देखिए 17,036.8। तो this will be your answer for the third part. Question number 5, the simple interest on a sum of money for 2 years at 12% per annum is 1380. Find the sum of money. The compound interest on this sum for 1 year payable half yearly at the same rate. मतलब ये कह रहा है पहले पहले तो ये सिंपल इंटरेस्ट दे दिया है, सिंपल इंटरेस्ट दिया है एक सम ऑफ मनी पर। सम ऑफ मनी मतलब होता है प्रिंसिपल, मतलब कुछ अमाउंट होगा, कुछ मनी का कुछ अमाउंट होगा, उस पर सिंपल इंटरेस्ट दिया हुआ है 2 इयर्स का। 2 इयर्स का simple interest 12% per annum के रेट से 1380, यही है आपका सिंपल इंटरेस्ट, ये दिया हुआ है। तो फाइंड करना है the sum of money, मतलब जो ये सम ऑफ मनी था जिस पर सिंपल इंटरेस्ट यहाँ पर निकाल करके दिया हुआ है वो सम ऑफ मनी फाइंड करिए। मतलब कि सम ऑफ मनी क्या था, प्रिंसिपल, तो प्रिंसिपल फाइंड करने के लिए बोल रहा है।
सेकेंड में कह रहा है कि the compound interest निकालिए। अब निकालिए क्या, compound interest on this sum, मैंने ये जो सम ऑफ मनी जो निकला है उसी पर compound interest निकालिए फॉर वन ईयर, एक साल के लिए, payable half yearly at the same rate. लेकिन पेएबल कब होना चाहिए, हाफ ईयरली होना चाहिए, मतलब छः महीने में ही पे कर देना है। जैसे कि वन ईयर में यहाँ पर दिया हुआ है ट्वेल्व परसेंट पर एनम के हिसाब से रेट है, लेकिन कह रहा है कि इसी रेट से ट्वेल्व परसेंट पर एनम के हिसाब का रेट रहेगा, बट हाफ ईयरली पे करना है। तो हाफ ईयरली पे करना है तो कैसे करेंगे, मैं इसको सेकेंड पार्ट में बताऊंगा। चलिए फर्स्ट पार्ट पहले सॉल्व करते हैं। तो जो यहाँ पर दिया हुआ है सिंपल इंटरेस्ट, उसी से फाइंड कर लेंगे प्रिंसिपल। तो यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे, तो लिख देंगे सिंस सिंपल इंटरेस्ट आपको पता है thirteen hundred eighty rupees, simple interest दिया हुआ है इसीलिए हम फार्मूला लगा देंगे। फार्मूला होता है P into R into T upon hundred is equal to thirteen hundred eighty. और यहाँ से हम P find करेंगे। तो P find करने के लिए हमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और R और T से डिवाइड करना होगा, तो P निकल जाएगा। तो P is equal to हो जाएगा thirteen hundred eighty multiplied by hundred whole divided by R into T से डिवाइड कर देंगे, मतलब मिल जाएगा R into T। अब यहाँ सॉल्व करेंगे, देखिए थर्टीन हंड्रेड एट्टी है, मल्टीप्लाई करना है हंड्रेड से होल अपान, यहाँ पर रेट आपका दिया हुआ है ट्वेल्व परसेंट और टाइम दिया है टू ईयर। तो इसको कैंसिल आउट करेंगे, सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा five thousand seven hundred fifty rupees मिल गया हमें। तो यही आपका प्रिंसिपल है। तो हमने प्रिंसिपल फाइंड कर लिया, तो अब हमें सेकेंड पार्ट करना होगा। यहाँ पर सेकेंड पार्ट में करना क्या है, compound interest निकालना है ऑन this सम। ये जो सम हमने फाइंड किया अभी अभी, इसी पर compound interest निकालिए फॉर वन ईयर, लेकिन पेएबल हाफ ईयरली होना चाहिए। देखिए हाफ ईयरली पे करना है तो जो रेट हमारा दिया हुआ है यहाँ पे बोला है ना, देखिए वन ईयर के लिए पेएबल है half yearly at the same rate, same rate बोला है यहाँ पर। सेम रेट मतलब कि ट्वेल्व परसेंट पर एनम का रेट ही लगाएंगे, लेकिन ट्वेल्व परसेंट पर एनम का रेट लगाएंगे, लेकिन हाफ ईयरली पे करना है ना, हाफ ईयरली पे करना है तो हमें पता करना पड़ेगा कि वन ईयर में कितने हाफ ईयर्स होते हैं, तो टू हाफ ईयर्स होते हैं। तो टू हाफ ईयर्स होते हैं तो हमें ट्वेल्व परसेंट को टू से डिवाइड करके इसको भी हाफ करना पड़ेगा। सबसे पहले हम यहाँ लिख लेंगे rate of interest half yearly is equal to twelve percent upon two, two से कैंसिल आउट होगा, ये हो जाएगा सिक्स परसेंट। मतलब हाफ ईयरली जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा वो सिक्स परसेंट यूज करेंगे हम। और प्रिंसिपल जो यहाँ पर मिला था हमें यही प्रिंसिपल है, तो लिख देंगे यहाँ पर कि principal for the first first half year. अब हम निकालेंगे interest for the first half year. तो interest for the first half year हम ठीक वैसे निकालेंगे जैसे निकालते थे, तो P R into T upon hundred करेंगे और यहाँ पर रेट हम यूज करेंगे सिक्स परसेंट और प्रिंसिपल तो आपको पता ही है तो यहाँ पे कैलकुलेट कर लेते हैं तो मिल जाएगा हमें five seven five zero multiplied by ये रेट आपका है सिक्स परसेंट इंटू टाइम है वो वन लेंगे, क्योंकि देखिए वन मतलब क्या हो गया, one half year, first half year मतलब कि वन ही तो हाफ ईयर है, तो यहाँ टाइम का मतलब हो गया कि कितने हाफ ईयर्स मतलब हम ले रहे हैं, तो वन ही हाफ ईयर ले रहे हैं, therefore time will be one upon hundred. ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, आगे आपका three thousand four hundred fifty upon ten, ten से कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पर मिल जाएगा हमें थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव। तो फर्स्ट हाफ ईयर का जो रेट ऑफ, uh, इंटरेस्ट मिला, मतलब सॉरी इंटरेस्ट जो मिला फर्स्ट हाफ ईयर का वो मिल गया थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव रुपीज़। अब फाइंड करेंगे सेकेंड हाफ ईयर का। तो सेकेंड हाफ ईयर का फाइंड करने के लिए हमें निकालना पड़ेगा पहले principal for the second half year. तो देखिए principal for the second half year निकालने के लिए हमारा जो ये इंटरेस्ट आया था इस इंटरेस्ट को ऐड कर देंगे प्रिंसिपल में, मतलब कि फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी में ऐड करेंगे थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव, तो ये मिलेगा हमें five six thousand ninety five. तो ये आपका प्रिंसिपल है सेकेंड हाफ ईयर का। अब निकाल लेंगे interest for the second half year. Interest for the second half year होगा पी आर टी अपान हंड्रेड, तो पी की वैल्यू यूज करेंगे six zero nine five, rate of interest होगा सिक्स, टाइम होगा वन हाफ ईयर मतलब कि वन ही लिखेंगे अपान हंड्रेड। तो हमें डिवाइड करने के बाद फाइनली मिल जाएगा three hundred sixty five point seven. अब एक्चुअली हमें करना क्या है, हमें निकालना क्या है, ये थोड़ा देख लेते हैं हम लोग एक बार। तो हमें फाइंड करना है compound interest, हमें केवल फाइंड करना है compound interest, याद रखिए compound interest फाइंड करना है। तो हमें क्या करना होगा, फर्स्ट हाफ ईयर का जो कंपा-, जो compound interest आया था, देखिए जो इंटरेस्ट आया था फर्स्ट हाफ ईयर के लिए मतलब कि थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव, यदि हम इस थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव को ऐड कर दें सेकेंड हाफ ईयर का जो इंटरेस्ट आया था ये, तो फर्स्ट हाफ ईयर का इंटरेस्ट और सेकेंड हाफ ईयर का इंटरेस्ट दोनों को ऐड करेंगे तो टोटल इंटरेस्ट निकल जाएगा वन ईयर का, है कि नहीं। अब वही निकालना हमें है। तो compound interest for one year is equal to, तो compound interest for one year payable half yearly, यहाँ पे लिखना पड़ेगा हाफ ईयरली ही पे करके निकाला जा रहा है, तो दोनों को ऐड कर लेंगे। फर्स्ट ईयर का जो इंटरेस्ट आया था वो आपका है थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव प्लस ये आपका सेकेंड ईयर का आ गया है, यहाँ पर सेकेंड हाफ ईयर का आया है three hundred sixty five point seven zero, तो यहाँ पर ऐड कर लेंगे तो मिलेगा seven hundred ten point seven zero. तो this is your answer for the second part of this question.